हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Vivek Mishra Trading में। डेस मिस्टर हम लोग अपडेट लेने वाले हैं स्पाइस जेट लिमिटेड पे। क्वार्टर वन के रिजल्ट आए हैं, इसके बहुत लेट रिजल्ट आया है, तो कैसी कंपनी है इसके बारे में चर्चा करेंगे। स्पाइस जेट आप लोगों को पता ही होगा, काफ़ी लोगों को अपने India में तो ऑलमोस्ट काफ़ी लोग जानते होंगे स्पाइस जेट कंपनी को। अगर नहीं जानते हैं तो उसको हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, कैसी कंपनी है, निवेश करने के लिए जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, तो सारी चीज़ों को विस्तार से समझते हैं। मेरे साथ वीडियो में बने रहिएगा, शुरू से अंत तक देखिएगा ताकि कोई पॉइंट मिस ना हो। हम लोग इसमें जैसे इसकी Financial Condition हो गई, इसके चार्ट पे बात करेंगे और जो अभी क्वार्टर वन के रिजल्ट आए, मतलब तीन महीने में कितना कमाया है कंपनी ने, वो जानेंगे। तो सारी चीज़ों का यहाँ पे आपको अपडेट मिलने वाला है। तो आइए शुरू कर लेते हैं, इसको फटाफट समझते हैं। करंटली जो दोस्तों शेयर है वो फोर्टी फाइव रुपीज़ फिफ्टीन पैसे पे ट्रेड कर रहा है। Airlines में आ जाता है, आपको पता ही होगा, Transportation में। अभी इसकी सिक्सटीन को इसके क्वार्टर टू के रिजल्ट आएंगे, तो देखते हैं। इस बार तो क्वार्टर वन के काफ़ी लेट आए हैं। अर्निंग पर शेयर ख़राब चल रही है। मार्केट कैपिटल इसकी ट्वेंटी सेवन बिलियन की आ जाती है। तो अगर इसके हम लोग चार्ट पे देखें दोस्तों तो लगातार, क्योंकि सत्तर अस्सी रुपये के अराउंड था, लगातार इसका शेयर गिरते गया है। थर्टी एट तक आया है, थर्टी एट से अभी फिफ्टी तक गया था, वापस से ये फोर्टी फाइव पे आके गिरा है, रुका है मतलब एक तरीके से। तो ऊपर से देखा जाए दोस्तों तो काफ़ी अच्छा मौका मिल सकता है, क्योंकि ऑलरेडी बहुत डाउन आ रखा है, ठीक है। पर ऑलरेडी बहुत डाउन आ रखा है इसका मतलब ये नहीं है कि और नीचे नहीं जा सकता, और अगर जा सकता है तो किस लेवल पे जाएगा, अगर ऊपर आएगा तो किस लेवल पे आएगा, वो चीज़ें समझेंगे। कैसे पता लग पाएंगी वो चीज़ें, वो चीज़ें इसकी Financial Condition देख के पता लग पाएंगी कि कंपनी प्रॉफिट में है, लॉस में है, कैसा अभी रिजल्ट लेके आई है। वो सारी चीज़ें जब पता लगेंगी तो जाहिर सी बात है इसकी जो कंपनी की कंडीशन है वो हमको पता लगने के बाद हम लोग पता कर पाएंगे कि हाँ ग्रोथ दिखने वाला है या नहीं दिखने वाला है। तो इसमें तो स्पाइस जेट का भी नाम है, देखिए यहाँ पे ये लोग अभी नए जेट बाई करने का उसके उसका कुछ ऑर्डर दिया है, तो उस चीज़ पे कि कैपेसिटी और बूस्ट कर सकें। चलिए हम लोग इसके रिजल्ट और चीज़ों को समझते हैं इसका फटाफट। तो मार्केट कैपिटल इसकी इंडियन रुपीज़ में टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड सेवनटीन करोड़ की है। बुक वैल्यू इसकी नेगेटिव में है, फोर्टी फाइव रुपीज़ ट्वेंटी पैसे पे ट्रेड कर रहा है। अगर हाई लो का डिफरेंस देखा जाए तो अपने लो के काफ़ी करीब है, मतलब फिफ्टी टू वीक जो लो होता है उसके अराउंड काफ़ी करीब है, तो अच्छे जोन में खरीदने के लिए है इस लेवल के, अगर इस चीज़ को हम समझें तो। कंपनी की फेस वैल्यू की बात करें तो टेन है, मतलब शेयर एक बार भी स्प्लिट नहीं हुआ है। प्रमोटर्स की होल्डिंग फिफ्टी नाइन पॉइंट फोर परसेंट देखने को मिलती है। ऑल टाइम हाई जो शेयर गया था, जो अभी करंटली फोर्टी फाइव पे ट्रेड कर रहा है, वो वन फिफ्टी सेवन तक गया था। बारह महीने में कंडीशन की बात करें तो कंपनी की सेल ग्रोथ, जाहिर सी बात है ग्रोथ हो गया, क्योंकि कोविड का इस टाइम पे कोई इतना चीज़ नहीं है, दिक्कत नहीं है, उसकी वजह से प्रॉफिट ग्रोथ में इसके गिरावट आई है और पिछले क्वार्टर के रिजल्ट भी इसके वीक रहे थे।
अगर इसके हम लोग अभी जो लेटेस्ट रिजल्ट आए हैं उस पर बात करें तो हम लोग ऊपर से स्टार्ट करते हैं सेल एक्सपेंसेस ऑपरेटिंग प्रॉफिट में। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट में कंपनी को स्टिल अभी नेगेटिव में नंबर दिख रहे हैं और बहुत कम इसके क्वार्टर ऐसे बीते हैं जो कि जहां पे कंपनी ने प्रॉफिट कर लिया है। अगर कंपनी को जब दोस्तों प्रॉफिट होता है तो वो अराउंड 16-15% के अराउंड देखने को मिलता है <clears throat> नॉर्मली। अगर लॉस में जाती है तो उसी तरीके से लॉस के भी इसके परसेंटेज दिखते हैं। तो जैसे कि इस टाइम पे एक्सपेंसेस इसको ज़्यादा खर्चे करने पड़े, मार्च जून में आपको देखेगा उस हिसाब से सेल नहीं हुई, उससे ज़्यादा खर्चे हुए, तो ओवरऑल में नंबर इसके नेगेटिव में। एक तरीके से देखा जाए तो टैक्स का कोई इसको दिक्कत नहीं है, मतलब टैक्स नहीं भरना पड़ रहा है। पर यहाँ पे आप नेट प्रॉफिट में देखेंगे तो पिछले क्वार्टर का भी नंबर नेगेटिव में था, इस बार का नंबर भी नेगेटिव में है, लास्ट ईयर भी ख़राब था, उससे पहले भी ख़राब था। जब कोविड से पहले की बात करें तो वहाँ पे 262 करोड़ का प्रॉफिट कंपनी ने किया था। इस बार कोई एक्सक्यूज़ नहीं था कि कोविड का चल रहा है, तो यहाँ पे चीज़ें थोड़ी इनको अच्छी लानी चाहिए थी। अब उम्मीद है कि अगले क्वार्टर इसके बेटर होंगे, क्योंकि वापस से इन्होंने प्राइस इंक्रीज़ कर दिए हैं, कंडीशन थोड़ी ठीक भी हो गई है, कोविड का भी कोई इतना बात नहीं है, तो उस वजह से। बाकी इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की बात करें तो करंटली जून का हमको देखने को मिलता है 59.4% प्रमोटर्स के पास है, तो बहुत अच्छा पार्ट प्रमोटर्स के पास है। फॉरेन की होल्डिंग इसमें 1.18% की है, अपने डोमेस्टिक इन्वेस्टर इसको ज़्यादा अभी इंटरेस्ट नहीं दिखा रहे हैं काफ़ी टाइम से, तो इसमें 0.04 उनकी आ जाती है। पब्लिक के पास इसकी होल्डिंग 39.38% की देखने को मिल जाती है, तो जाहिर सी बात है प्रोमोटर्स के पास अच्छी होल्डिंग है, अच्छी चीज़ है। अब देखिए, जिसको हम लोगों ने जब दोस्तों बहुत पहले डिस्कस किया था तब ये शेयर को मैंने आपको 59 56 पे सपोर्ट देके बताया था 60 रुपीज़ पे बाय करने के लिए, और टारगेट था हमारा 76 रुपीज़ तक। तो वो सब पुरानी चीज़ें हो गई। अभी करंट कंडीशन और चीज़ों पे बात करें तो जो देखने को मिलता है वो अराउंड इस लेवल पे है, 37 रुपीज़ पे इसको सपोर्ट मिलता है, अच्छा सपोर्ट है। खरीदने के लिए आप इसको जा सकते हैं फोर्टी टू रुपीज़ एट्टी फाइव पैसे के अराउंड। टारगेट जो होगा वो हमको फिफ्टी टू रुपीज़ का देखने को मिलता है, उसके बाद देखने को मिलता है फिफ्टी नाइन रुपीज़ का, और एक अगर हम लोग उससे अब के टारगेट लें तो हमको अराउंड नज़र आता है सिक्सटी फाइव रुपीज़ पे। तो फ़िलहाल के लिए जो रिज़ल्ट है, जो दोस्तों अभी क्वार्टर वन के रिज़ल्ट देखें, इतने कुछ स्ट्रॉन्ग तो थे नहीं, नंबर स्टिल नेगेटिव में ही है। तो जिन लोगों ने निवेश कर रखा है उन्हीं के लिए इसमें सुझाव रहेगा कि आप इंतज़ार कर सकते हैं कि कंडीशन अच्छी हो तभी आ, मतलब एग्जिट लें, क्योंकि ऑलरेडी आप अगर आपने ऊपर में बाय कर रखा है तो क्योंकि अभी इतना ऑलरेडी अस्सी रुपये पे बाय किया हुआ प्राइस अभी पैंतीस पे ट्रेड कर रहा है, तो आप इसमें और ऐड करके थोड़ा प्राइस अपना नीचे ला के जब ठीक प्राइस पे मिले तो इसमें से एग्जिट ले लेना चाहिए। क्योंकि अपने India में अभी भी दोस्तों जो Airlines की कंपनियां हैं वो कुछ इतना अच्छा नहीं कर रही हैं। Airlines के बिजनेस में इनको खर्चे ज़्यादा हो जा रहे हैं, अपने एम्प्लॉयज़ को पेमेंट करना और प्लेन का फ्यूल, एयरपोर्ट पे जो टैक्सेस लगते हैं इनको पे करने पड़ते हैं, वो सारी चीज़ें होने के बाद जो इनके हाथ में बचता है वो कुछ भी नहीं बच रहा है। अभी पिछले दो क्वार्टर से देखा जाए तो नंबर नेगेटिव में ही रह रहे हैं। तो इस हिसाब से जो Airlines का बिजनेस है उसमें दोस्तों कंपनियों को कुछ इतना प्रॉफिट में नहीं दिख रही है अभी तो। तो इस हिसाब से कॉल रहेगा कि जो एकदम फ्रेश एंट्री के लिए सोच रहे हैं कि हमको Airlines में इन्वेस्टमेंट करने के लिए जाना चाहिए, तो अभी करंटली उसके लिए कॉल नहीं रहेगी। तो यही अपडेट हो जाएगा स्पाइस जेट पे। Thanks for watching studio, मिलते हैं आपको नेक्स्ट के साथ नेक्स्ट वीडियो में।